और भाई साहब, आप यहाँ इलाज कराने आए हो?
हाँ भाई साहब, अब मैं क्या बताऊं, गलती से मसक अली 2.0 सुन लिया यार, तब से दुनिया धुंधली धुंधली दिख रही है यार।
अरे रे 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 भाई साहब, आपके साथ तो बहुत बुरा हुआ। और भाई साहब, आप भी यहाँ इलाज कराने आए हो?
और क्या भाई, इलाज ही कराने आएंगे। तुमको क्या लगा हम यहाँ खरगोश और कछुए की रेस पे सट्टा लगाने आए हैं? कैसे सवाल पूछता है बे तू? बचपन में तू पलंग से गिर गया था कि पलंग तेरे ऊपर गिर गया था?
नहीं भाई साहब, मैं चटाई बिछा के सोता हूँ, शायद पंखा गिरा होगा सर पे। और भाई साहब, आप भी यहाँ इलाज कराने आए हो?
नहीं भाई साहब, अंदर जो डॉक्टर बैठा है ना, मेरा सौतेला पति जैसा है, मैं उसके लिए टिफिन लाया था।
लेकिन भाई साहब, आपका टिफिन तो कहीं दिख नहीं रहा है।
अबे तेरे को हर चीज जाननी है तो ले सुन, 3 गली छोड़ के मेरा घर है, मेरे घर के नीचे मेरे बाप की किराने की दुकान है। मैं अपने बाप का नालायक बेटा हूँ, मैकेनिकल इंजीनियरिंग कर रहा हूँ। लड़कियां देखे तो जमाना हो गया है। पूरे दिन लोफड़ी पेला करता हूँ, लौंडों के साथ गाड़ियों पे घूमा करता हूँ, रात को घर आता हूँ, खाना खाता हूँ, पबजी खेलता हूँ और सो जाता हूँ। रोज सुबह मैं 5:30 बजे खेत में हगने जाता हूँ, और कुछ जानना हो तो आ जाना, साथ में हगेंगे, तुम मेरी धोना मैं तेरी धोऊंगा।
भाई साहब एक सवाल और, लोटा मैं खुद का लाऊं या आप शेयर करा दोगे मेरे को?
अरे भाई गलती हो गई भाई, तेरे मुंह लगा मैं, माफ कर मेरे को भाई, जान दे।
अरे रुकिए भाई साहब, ये तो बताते जाइए कि कौन से खेत में मिलना है।
हाँ जी बताइए, आपको क्या दिक्कत है? अरे डॉक्टर साहब, अब हम क्या बताएं, मुंह में छाले बहुत निकल रहे हैं। अरे रे रे, आपको तो लंग कैंसर है। कौन सा कैंसर है? अरे भाई साहब लंग कैंसर, लंग। क्या सुन रहे हो पता नहीं आप। अबे कैसे पजामा छाप डॉक्टर हो बे तुम, मुंह में छाले निकले और तुम लंग कैंसर बता रहे हो। भाई साहब डॉक्टर मैं हूँ कि आप हो? हाँ तुम ही हो डॉक्टर। तो सुनो मैं क्या कह रहा हूँ, सामने जाना और उनसे कहना बवासीर है, तो बवासीर की दवाई दे दो। अबे कैसे लुल्ल पटाखा डॉक्टर हो यार तुम, छाले मुंह में निकले हैं, बीमारी तुम लंग कैंसर बता रहे हो, दवाई तुम बवासीर की लेने कह रहे हो। नहीं कराना बे तेरे से इलाज, पता नहीं किसने इसको डॉक्टर बना दिया है। अरे भाई साहब सुनिए तो, मेरे को बवासीर है, मेरे लिए दवाई लानी थी यार, अब कौन ला के देगा यार, मेरे को तो देता नहीं है वो, मेरे से उधारी जो है उसकी। चलो छोड़ो। हाँ भाई अगला कंटेस्टेंट भेजो, अरे मेरा मतलब है कि अगला पेशेंट भेजो। डॉक्टर मेरी रिपोर्ट आ गई? हाँ हाँ आ गई आपकी रिपोर्ट। तो बताइए मेरे को क्या हुआ है? आपको बड़ी ही गंभीर बीमारी हुई है। बीमारी का नाम है gastroenteritis abdominal gastralgia irritable bowel syndrome. अरे डॉक्टर साहब मेरे पूरे मोहल्ले की रिपोर्ट आ गई है क्या? सबकी बीमारियां जोड़ के बता रहे हो तुम? नहीं नहीं बेटे, ये आप ही की रिपोर्ट है बेटे।
अरे डॉक्टर साहब, आप हर बीमारी के नाम के आगे सिंदूर क्यों लगा देते हैं? बेटा वो सिंदूर नहीं होता है, सिंड्रोम होता है। हाँ हाँ वही सिंदूर। अरे डॉक्टर साहब, ये जो आपने गंभीर सी बीमारी बताई है, ये ब्ला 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 जो भी, ये सिंदूर, ये इसमें होता क्या है? बेटे अगर हम इसको आसान भाषा में बोलें तो आपको दस्त लगे हैं। अच्छा, तभी मैं सोचूं मेरे पेट में इतनी देर से गुड़गुड़ की हो रही है। अरे ये डॉक्टर साहब, ये थोड़ा गलती हो गई मेरे से, थोड़ा गरम गरम रायता ये आपके सीट पे भी फैल गया। अरे वो क्या है ना, दस्त है ना तो निकल जाते हैं कहीं भी। चलो डॉक्टर साहब मैं निकलता हूँ, बाय बाय टाटा। और हाँ डॉक्टर साहब, ये रायता चाट के देखना, अगर अच्छा लगे ना तो अगली बार फिर मेरे को बुला लेना, मैं करके चले जाऊंगा। अबे रुक, कहाँ जा रहा है, वापस आ इधर। ए कैसे हगेड़े लोग हैं यार, कहीं भी हक के चले जाते हैं। अरे कंपाउंडर, आके ये रायता तो साफ करो यार। तेरे बाप का नौकर नहीं हूँ मैं, खुद साफ करे टट्टी। और हाँ, मैं बाथरूम जा रहा हूँ, मेरे को टट्टी आई है, ये करके वहां भी आ जाना साफ करने। साला कोई इज्जत ही नहीं है अपनी। कैसे दिन आ गए यार, अब डॉक्टर को साफ करनी पड़ेगी टट्टी।
नमस्ते डॉक्टर साहब, ये मेरे ससुर जी हैं।
अच्छा ससुर जी हैं आपके, शक्ल से तो बिल्कुल आपकी नौकरानी लग रही है। हाँ बताइए फिर क्या हुआ अंकल को?
डॉक्टर साहब इनको भूख नहीं लगती है बिल्कुल।
ओहो हो, इनके तो पैर काटने पड़ेंगे। हाँ अरे भाई पैर क्यों काटोगे यार?
अरे डॉक्टर साहब हमको लंगड़ा बुढ़ा नहीं चाहिए।
अरे आप समझ नहीं रही हैं, हम इनके पैर काटेंगे और ये जो घुटनों की कटोरियां होती है ना, घुटनों की कटोरियां, वो निकाल के हम आपको देंगे, फिर उसमें खिलाइएगा आप इनको दाल, जरूर खाएंगे उसमें। वो क्या होता है ना कि ये बुढ़ा है ना, थोड़ा बोर हो गया होगा स्टील की कटोरियों से, तो इसकी खुद के घुटने की कटोरियां जब निकालेंगे तो उसमें जरूर खाएगा ये। अरे ऐसा मत करो यार।
डॉक्टर साहब कीचड़ में लदे सुअर की पप्पी लेते हो क्या तुम? ये कैसा इलाज हुआ भाई? कल को इनको प्यास नहीं लगेगी तो आप बोलोगे इनको अपनी ही मूत पिला दो, है ना? पहले ना तुम अपना इलाज करवाओ, रोज खुद को संटी से मारा करो, शायद तुम्हारा पागलपन ठीक हो जाए। चल बे बुढ़े। अरे मेरा मतलब है कि चलिए ससुर जी।
हाँ तो भाई अगले किरदार को अंदर भेजो। हाँ तो बताइए भाई साहब, आपको क्या दिक्कत है? यार डॉक्टर मेरे को भूलने की बीमारी है, मैं चीजें बहुत जल्दी भूल जाता हूँ। चीजें भूल जाता है, चलो इसका कुछ फायदा उठाते हैं।
ए मेरे 5 लाख रुपए कब वापस करेगा बे? तूने मेरे से लिए थे ना पिछले महीने, अभी तेरे बटुए में जितने भी पैसे हैं उतने दे मेरे को अभी।
अबे इच्छाधारी पेंगुइन। अबे मेरे को चीजें भूलने की बीमारी है, अपनी औकात नहीं भूलता हूँ, वो मेरे को याद रहती है। मेरे 4 बैंक अकाउंट में मिला के 5000 रुपए हैं और तुम बता रहे हो कि मैंने तुमसे 5 लाख रुपए उधार लिए हैं। अबे तू डॉक्टर नहीं है, तू इच्छाधारी पेंगुइन है, पेंगुइन।
अरे डॉक्टर, वो बेड नंबर 5 के पेशेंट के मुंह से बहुत खून निकल रहा है। अरे हाँ, बड़ा पागल सा पेशेंट है यार वो। मैंने उसको बोला कि बेटा हरी हरी सब्जियां खाओ, तुम्हारी बीमारियां ठीक हो जाएंगी, लेकिन वो पागल तलवार पे काई लगी थी तो वही चाटने लगा। पता नहीं कैसा पागल पेशेंट है, अकेले अकेले काई खा रहा था, मेरे को पूछा ही नहीं उसने। तुम एक काम करो, जाओ उसके जीभ पे टाके लगाओ, जाओ। हाँ भाई साहब, क्या नाम है आपका? हांडू एक भौकाली लोंडा। हाँ तो हांडू, क्या तकलीफ है आपको? अबे चमकादड़ी वायरस, पूरा नाम बोल, पूरा नाम। हांडू एक भौकाली लोंडा। हाँ तो हांडू एक भौकाली लोंडे, क्या दिक्कत है आपको? अरे डॉक्टर, शरीर में खुजली बहुत मचती है मेरे को। अरे तो कर लिया करो ना खुजली। पता है डॉक्टर, मेरे को बचपन में स्कूल से निकाल दिया गया था। क्यों निकाल दिया था? क्योंकि मैंने 5 साल की उम्र में 15 साल की उम्र की गाली दे दी थी। आज भी मेरे को याद है वो गाली। खाना चाहते हो? अरे नहीं नहीं नहीं। तो कोई ढंग का इलाज बताना। हाँ, आपके लिए इलाज सोचना पड़ेगा। लो भाई, फिर मच रही है खुजली। अरे यार मेरा हाथ नहीं पहुंच रहा है यार, जरा जांगिया में हाथ डाल के खुजा दो यार। छी, ऐसे काम मैं नहीं करता भाई। अरे यार तुम तो ऐसे रिएक्ट कर रहे हो जैसे तुम्हारी सीट पे टट्टी कर दी हो और तुम्हारा कंपाउंडर मना कर रहा हो और आखिरी में तुमको साफ करनी पड़ेगी टट्टी। अरे यार इसको कैसे पता यार? ए, ये इसको इसको क्या होता है? हांडू एक भौकाली लौंडा बोलना मेरे को, और कुछ नहीं। मेरे को नहीं लगता कि तेरे पास कोई इलाज है। ठीक है, अपन चलता है। और हाँ, ये चिंदीपना जो है ना तेरा, छोड़ दे, नहीं तो पेशेंट आना बंद हो जाएंगे तेरे पास। ये डॉक्टर बाहर निकाल, तेरे मार खाने का टाइम आ गया है। अरे मेंढक सी शक्ल के, तुमको दिक्कत क्या है, चिल्ला क्यों रहे हो? अबे मेरे को पता चल गया है कि पिछले 2 दिन से तू मेरे को पागल बना रहा है। अबे पिछले 2 दिन से ये मेरे को पानी की जगह किसी अंकल की सूसू में दवाई मिला के खिला रहा है मेरे को। इसको लगा कि मेरे को पता ही नहीं चलेगा। अरे भाई साहब, इसमें क्या हुआ, एक इंसान की पेशाब दूसरे इंसान के शरीर में ही तो गई है, इसमें दिक्कत थोड़ी ना है कोई। अरे मैं क्या करता यार, अब क्लिनिक में 2 दिन से पानी ही नहीं आ रहा था और एक अंकल यूरिन सैंपल दे के गए थे, मैंने सोचा इसी को यूज कर लूं। अरे ये बकवास करता रहेगा। ए तू मार इसको।